हेलो गाइस आपका स्वागत है किट्टू हाउस में गाइस आज मैं बैंगन की हार्वेस्टिंग करने वाली हूँ बैंगन बहुत लगे हैं देखिए मैं लेके आई हूँ टोकरी और ये सीजर ये देखिए ये रहा बैंगनी है ऐसी तोड़ लेती हूँ ये अभी छोटी है इधर लगी है ये देखिए ये भी तोड़ लेती हूँ ये देखिए एक पिछे लगी है गाइस ये बैंगन है ये भी तोड़ लेती हूँ ये देखिए कोई बैंगन ये बैंगनी कानी नहीं है खराब नहीं है कोई भी किसी में कोई छेद नहीं है किड़ा नहीं है ये देखिए ये बैंगन गाइस ये देखिए ये देखिए एक बैंगनी उधर लगी थी ऐसे और एक इधर है देखिए बुटा बहुत छोटा है ज्यादा बड़ा नहीं है ये देखिए गाइस इतने सारे बैंगन हो गए है दो घरों की सबजी ये देखिए इसके साथ छोटा सा बैंगन और टूट गया ये रेखिए ये बैंगन बनना था गाइस देखिए कितने हो गए है एक किलो बैंगन है मैं इसको रख देखिए हूँ आपको एक पिज़ा और दिखाती हूँ जैसे कि देखिए बैंगन को किड़ा भी लग जाता है बैंगन को भी लग जाता है इसके पौधे को भी लग जाता है ये देखिए आपको दिखाती हूँ ये देखे कभी कबार ये ऐसे हो जाता है तब इसको हम क्या करते हैं इसको हम ऐसे काट देते हैं जहां से ये सूक रैस से थोड़ा सा निच्चे से काट देते हैं ये देखे काट के इसी में डाल दो और इधर भी था कहीं ये देखे गाई सी यह देखी ऐसे कुछ हो जाता है इसको हम ऐसे काटते हैं यहां से केड़ा लगा इसको यहां पर लगा हुआ है और इसको ऐसे कर लेते हैं यह देखी ऐसे काट देते हैं अब इसको काटते हुए डरना नहीं है कि कहीं बुटा ना खराब हो जे इसको कुछ नहीं होग बलके और कहीं सारी टानिया निकलेंगे उससे तो मैंने यह कहीं जगां तो अपरेशन करा हुआ है इनका यह देखिए जगां जगां से कहीं जगां पिकिया हुआ है ओके गायस एक दो दन में सिम्ला मिर्च तोड़ूंगी देखिए कितना बड़ा साइस हो गया सिम्ला मिर्च का यह देखिए कितनी लगी है दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंद्रा सोला स्तारा इसमें देखिए स्तारा ठारा हरी मिर्च सिम्ला मिर्च लगी है सौरी देखिए बुटा कैसे भरा पड़ा है दो तीन दिन तक तोड़ूंगी सो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छे लगती है लाइक सेर सुस्क्राइब जरूर करना कमेंट में कर मेरे को बताया करो कि आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज ओके बाई फिर मिलते हैं